Hello everyone, welcome back to my channel, myself GAURAV SHARMA, and in this video we will discuss about CUCET exam. तो इस वीडियो में CUCET exam के बारे में हम देखेंगे। ये एग्ज़ाम आपका हेल्ड होने वाला है, कंडक्ट होने जा रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ वे IMPORTANT TOPICS शेयर करूंगा जिससे मैक्सिमम टाइम CUCET में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ में मैं, अ, इसमें इस एग्ज़ाम का पैटर्न भी आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि ये पैटर्न कैसा होता है, इसमें कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें कितने पार्ट्स होते हैं, नेगेटिव मार्किंग क्या होती है, वो सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो आप एंड तक इस वीडियो को देखते रहिए, ठीक है। और मैं ऐसे ही आशा करता हूं कि आपने सभी ने, आ, सभी सिलेबस को कंप्लीट कर लिया होगा जो कि आपका CUCET में दिया गया है। तो एक बार क्या कीजिएगा, आप ये जो टॉपिक्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं आप इनका रिवाइज रिविजन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल देख लेते हैं C U T C T, CUCET exam के बारे में। देखिए जो आपका CUCET exam होता है, this is, uh, central university common entrance test. तो जनरली हम बात करेंगे रिसर्च प्रोग्राम के बारे में, पीएचडी के बारे में। देखिए इस पेपर के अंदर दो पार्ट होते हैं, part A and part B, ठीक है। दो पार्ट यहाँ पे होते हैं, part A and part B. This is your subjective part, this is your subjective part and this is consist of research, research methodology, research methodology, general knowledge, sorry not general knowledge, reasoning, reasoning, math and aptitude, right. So your CUCET exam divided into two part, part A and part B. Part B is subjective, ठीक है। यहाँ पे आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, आ, जो कि आपका सब्जेक्ट है CHEMISTRY, ठीक है। तो इसमें सब क्वेश्चन किसके आएंगे, CHEMISTRY के आएंगे। और इसमें जो पार्ट ए है इसमें आपके क्वेश्चन आएंगे रिसर्च मेथडोलॉजी से, रीजनिंग से, मैथमेटिक्स से और एप्टीट्यूड से, ठीक है। अगर हम बात करें टोटल क्वेश्चन की, तो जो आपका रिसर्च प्रोग्राम है CUCET का, उसके अंदर 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। 50 क्वेश्चन रहते हैं आपके पार्ट ए में, 50 क्वेश्चन रहते हैं आपके पार्ट ए में, और 50 क्वेश्चन आपके पार्ट बी में पूछे जाते हैं, ठीक है। 50 क्वेश्चन पार्ट बी में आपसे पूछे जाते हैं।
50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे सब्जेक्टिव, मतलब आपके CHEMISTRY सब्जेक्ट से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 50 क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछे जाएंगे, ठीक है। अगर हम बात करें क्वेश्चन के नंबर की, तो 1 मार्क आपको दिया जाएगा 1 करेक्ट क्वेश्चन के लिए। अगर आप एक क्वेश्चन को करेक्ट करते हैं तो आपको 1 मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो आपका टोटल है ये, अ, जो रिसर्च प्रोग्राम वाला CUCET है, ये 100 मार्क्स का पेपर है। This is 100 marks paper, ठीक है। तो आपका जो CUCET का एग्ज़ाम है वो 100 मार्क्स का पेपर होता है, जो डिवाइडेड होता है 2 पार्ट में। एक पार्ट आपका सब्जेक्टिव होता है और एक आपका क्या होता है, कंपलसरी होता है, ठीक है। उस कंपलसरी में आपको रिसर्च मेथडोलॉजी पूछा जाता है, रीजनिंग पूछा जाता है, मैथ पूछा जाता है और जनरल एप्टीट्यूड आपसे पूछा जाता है, ठीक है। अगर हम कट ऑफ की बात करें कि इसका जो कट ऑफ होता है CUCET का, वो कितना कट ऑफ रहता है, तो देखिए अगर आप इस एग्ज़ाम में 50 से 55 नंबर लेके आते हैं तो आपका ये एग्ज़ाम क्रैक हो जाता है। अगर आप स्कोर करते हैं CUCET exam में 50 से 55 मार्क्स तो आपका ये एग्ज़ाम क्रैक हो जाता है। तो देखिए इसका मतलब ये है कि हमें इन दोनों पार्ट को, अ, क्या करना पड़ेगा, सोल्व करना पड़ेगा। तो हमें क्या करना है कि इसमें से भी क्वेश्चन करने हैं पार्ट ए में से और पार्ट बी से भी क्वेश्चन करेंगे। जो आपका पार्ट ए होता है उसमें जो मैथमेटिक्स और रीजनिंग रहती है वो बहुत ईजी लेवल की रहती है, तो आप उनको सोल्व आउट कर सकते हैं। जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन करेंगे पार्ट ए से उतना ही ज़्यादा आपके ऊपर से बर्डन कम हो जाएगा पार्ट बी में, ठीक है। सपोज़ कीजिए आप इनमें से 50 में से 25 क्वेश्चन यहाँ से कर पाते हैं, जो कि जनरली हो ही जाते हैं सभी के। 25 क्वेश्चन आप यहाँ से अगर करेक्ट कर देते हैं, जनरली सभी कर देते हैं, करेक्ट हो जाते हैं, इजी पोर्शन ये रहता है, तो आपको सब्जेक्ट से 25 या फिर 30 क्वेश्चन ही करने रहते हैं, ठीक है, जो कि आपका एक स्ट्रॉन्ग पार्ट होता है। क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं, अ, CUCET CHEMISTRY के लिए, तो आपका जो सब्जेक्टिव पार्ट होगा वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा as compare to part A के। तो इसमें से आपको 25 से 30 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने रहते हैं। अगर आप यहाँ से 25 क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर देते हैं जो कि करेक्ट हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नेगेटिव मार्किंग की। तो जो आपका रिसर्च प्रोग्राम है इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। तो मेरी आपको ये एडवाइस है कि आप पार्ट ए को ज़रूर अटेंड करें, ठीक है। इसमें से क्वेश्चन ज़रूर सोल्व आउट करें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन पार्ट ए से सोल्व आउट कर पाएंगे उतना ही ज़्यादा आप इस पोर्शन में क्या कर पाएंगे, स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। आपके ऊपर बर्डन कम हो जाएगा। तो आप कोशिश करें कि जो आपका पार्ट ए है वहाँ से कुछ क्वेश्चन सोल्व आउट हो जाए, क्योंकि ये क्वेश्चन ईजी लेवल के आते हैं, ठीक है। अब पार्ट बी में ये जो पार्ट बी है ये आपका सब्जेक्टिव है और CHEMISTRY का है, और ये जनरली वही सिलेबस है जो आपका सी एस आई आर नेट के लिए सिलेबस रखा गया है। जनरली वही सिलेबस CUCET का होता है। तो आपने नेट का सिलेबस देखा होगा, CUCET का सिलेबस भी देखा होगा, सेम ही सिलेबस है। अगर आप सी एस आई आर नेट की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी CUCET की तैयारी खुद ही हो जाती है, ठीक है। अब देखिए कुछ TOPICS ऐसे हैं CHEMISTRY के अंदर जिनमें से जनरली हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे हम बात कर लेते हैं एफ ब्लॉक की, ठीक है। तो एफ ब्लॉक आपका बहुत ही छोटा सा, आ, टॉपिक है जिसमें से दो से तीन क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो आप एफ ब्लॉक को अच्छे से रिवाइज जरूर कीजिएगा। इसके बाद बात कर लेते हैं बॉन्ड ऑर्डर के बारे में। तो देखिए आपको कुछ टॉप, अ, मॉलिक्यूल दे दी जाएंगे जिसमें पूछा जाएगा कि किसका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा है, किसका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा है, या फिर आपसे पूछा जाएगा कि किस, अ, इसमें से वो कौन सा मॉलिक्यूल है जिसमें बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी सबसे ज़्यादा रिक्वायर होगी, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आपको दे सकता है, या फिर आपको बॉन्ड लेंथ भी आपसे पूछा जा सकता है। ये डिपेंड करेगा बॉन्ड ऑर्डर वाले कंसेप्ट पे। उसके बाद थर्ड जो टॉपिक है वो है हमारा कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY, और जनरली यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। यहाँ पे जो मैग्नेटिक मोमेंट वगैरह हो गया, ऐसे ऐसे क्वेश्चन वहाँ पे पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर हम ऑर्गेनोमेटेलिक CHEMISTRY की बात करें तो दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पे ऑर्गेनोमेटेलिक CHEMISTRY से में ज़रूर डालते हैं। ऑर्गेनोमेटेलिक CHEMISTRY में जैसा आपका एटीन इलेक्ट्रॉन रूल हो गया, that is very important point, उसको आप ज़रूर करके जाइएगा। एटीन इलेक्ट्रॉन रूल को, कार्बोनिल वगैरह हो गए, उनसे क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। या फिर कभी-कभी, अ, जो आपका ऑर्गेनोमेटेलिक CHEMISTRY का I R spectra होता है या फिर स्पेक्ट्रोस्कोपी होती है, उसको वो वहाँ पे पूछ लेते हैं। चलिए केमिकल बॉन्डिंग की बात करें तो एक, एक से दो क्वेश्चन यहाँ पे रहते हैं। केमिकल बॉन्डिंग में आपको कोई मॉलिक्यूल दे दिया जाता है, उसकी स्ट्रक्चर आपसे पूछी जाती है, उसकी हाइब्रिडेशन आपसे पूछी जा सकती है, ज्योमेट्री पूछी जा सकती है। कभी-कभी आपसे ये पूछ लेते हैं कि इस मॉलिक्यूल के अंदर कितने बॉन्ड पेयर प्रेजेंट है, कितने लोन पेयर प्रेजेंट है, तो इसको हम, अ, किस में रखते हैं, केमिकल बॉन्डिंग में रखते हैं। और यहाँ पे जनरली वन से टू क्वेश्चन अक्सर यहाँ से पूछे जाते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं वेड रूल की। This is very important. Wade rule से अक्सर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है। वेड रूल में आपको कोई मॉलिक्यूल दे दिया जाएगा, उसमें आपसे पूछा जाएगा कि इस मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर कैसी है, क्लोजो है, नीडो है, अर्केनो है, या फिर इसमें टोटल बैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, ठीक है, ऐसा हमसे पूछ लिया जाता है। तो आप वेड रूल को भी जरूर करके जाइएगा। उसके बाद है स्पाइनल। स्पाइनल से भी क्वेश्चन डायरेक्ट आता है। स्पाइनल जनरली क्या है, आपको कुछ मॉलिक्यूल दे जा, दे दिए जाते हैं जिसमें आपसे पूछा जाता है, जैसे F E three O four, आपका M N, M N two, M N three O four, this type of molecule आपको दे दी जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा ये स्पाइनल कैसा है, ठीक है, ये स्पाइनल कैसा है, this is normal spinal, inverse spinal और मिक्स स्पाइनल, इसके बारे में आपसे यहाँ से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये इनऑर्गेनिक के क्या हैं, IMPORTANT TOPICS हैं, इनको आप ज़रूर करके जाइएगा। साथ में कुछ एडिशनल TOPICS हैं जैसे कि बायो इनऑर्गेनिक, वहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। बायो इनऑर्गेनिक से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप बायो इनऑर्गेनिक को भी जरूर करके जाइएगा, ठीक है। तो अगर आप इतना करके जाते हैं इनऑर्गेनिक का, this is sufficient for CUCET। अगर हम बात करें फिजिकल CHEMISTRY की, तो आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करके जाना चाहिए, जो कि जिसमें से हमेशा थ्री टू फोर क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं। अगर हम थर्मो की बात करें तो हम क्लासिकल थर्मो CHEMISTRY की यहाँ बात कर रहे हैं। आप स्टैटिकल थर्मोडायनेमिक्स ना पढ़िए, आप क्लासिकल थर्मोडायनेमिक पढ़िए। और इसमें जनरली आपका मैक्सवेल से क्वेश्चन आता है, मैक्सवेल रिलेशनशिप से क्वेश्चन आता है। और यहाँ पे जो आपके प्रोसेस होते हैं एडियाबैटिक एक्सपेंशन, एडियाबैटिक कंप्रेशन, ठीक है, ऐसे कुछ क्वेश्चन जो होते हैं जिनमें हमको वर्क निकालना होता है, वहाँ से क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछ सकता है, ठीक है। तो आप इसको भी करके जाइएगा। थर्मो से दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद इक्विलिब्रियम की बात करें तो दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पे हो सकते हैं। इसमें जनरली पूछता है आपसे, के पी के सी के बीच में जो रिलेशन होते हैं उनके बारे में पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद आता है सॉलिड स्टेट। सॉलिड स्टेट से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसमें आपको कोई एग्जाम्पल दे दिया जाएगा जिसमें पूछा जाएगा इसका स्ट्रक्चर कैसा है, B C C, F C C, E C C, S S C क्या है, तो ऐसा पूछ लिया जाता है। या फिर आपको एज लेंथ पूछ लिया जाता है, ए पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन इसको सॉलिड स्टेट को आप जरूर करके जाइए। ब्रैग इक्वेशन भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। और उसके बाद बात कर लेते हैं ऑर्गेनिक CHEMISTRY की। तो यहाँ पे है एरोमेटिसिटी। एरोमेटिसिटी जरूर करके जाइएगा। आपको एरोमेटिसिटी के अंदर क्या-क्या पढ़ना है, एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, होमो एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, ठीक है। तो ये सब कंपाउंड्स हैं, इनको आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा कि, अ, एरोमेटिक कंपाउंड कौन से हो सकते हैं, ठीक है। आपको पूछा जाएगा, कुछ रिएक्शन कराएगा, ठीक है, उसके ऊपर मॉलिक्यूल के ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आ सकते हैं, तब आपसे पूछा जाएगा दिस इज एरोमेटिक और not, this is anti aromatic और नॉट, और एक कोई और मॉलिक्यूल आपको दे दिया जाएगा दिस इज होमो एरोमेटिक और नॉट, ठीक है। आपको ऐसी चीज़ें पूछ ली जाएगी। साथ में आप यहाँ पे एनोलिन भी कर सकते हैं, एनोलिन से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, this is pericyclic and photochemistry. तो पेरीसाइक्लिक में जनरली जो आपका four plus two addition reaction होता है उसको आप ज़रूर करके जाइएगा, वहाँ पे रिएक्शन आ सकती है। फोटोकेमिस्ट्री में पैटर्न ऑफ बुची रिएक्शन आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है, तो आप इसको भी ज़रूर करके जाइएगा। साथ में यहाँ पे जो कोप रीअरेंजमेंट होती है उसको करके जाइए, क्योंकि कोप रीअरेंजमेंट में से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर हम स्टीरियो CHEMISTRY की बात करें तो दो से, अ, तीन से चार क्वेश्चन जरूर रहते हैं। एक क्वेश्चन आपका जनरल रहता है, आपको दो मॉलिक्यूल दे दिए जाते हैं, दिस इज डायस्टीरियोमर, एपीमर, और क्या पूछ सकता है आपसे, दिस इज इनएंशियोमर। ये कुछ रिलेशन आपसे पूछी जा सकती है, या फिर आपको कोई रिंग स्ट्रक्चर दे दिया जाएगा चेयर फॉर्म में और पूछा जाएगा कौन सी इसमें स्टेबल कॉन्फर्मेशन है, ठीक है, ऐसा आपसे पूछा जा सकता है। या फिर आपको स्पेसिफिक रोटेशन के बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है।
उसके बाद बात कर लेते हैं ओजोनोलिसिस की। This is very favourite topic of CUCET। Ozonolysis के बारे में भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ओजोनोलिसिस में क्या करते हैं, एल्कीन को ब्रेक डाउन करते हैं तो उसमें प्रोडक्ट पूछा जाता है, फर्दर स्टेप में भी रिएक्शन वो पूछते हैं, तो आप ओजोनोलिसिस को जरूर करके जाइएगा। उसके बाद आता है हमारा topic Birch reduction. Birch reduction को आप डिटेल में जरूर पढ़ के जाइएगा क्योंकि बिर्च रिडक्शन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं कार्बोहाइड्रेट की। तो कार्बोहाइड्रेट से जनरली आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, डायरेक्ट यहाँ पे रिएक्शन पूछी जाती है। कार्बोहाइड्रेट्स में डायरेक्ट आपकी रिएक्शन पूछी जाती है। आपके जैसे ग्लूकोज हो गया, उसमें डाल दिया N A I O four, ठीक है, यहाँ पे क्या रिएक्शन होगी, या फिर आपके ब्रोमीन वाटर डाल दिया है तो क्या रिएक्शन होगी। कुछ ही ऐसी रिएक्शन कार्बोहाइड्रेट से ज़रूर पूछी जाती है। इससे अलग भी हम कुछ टॉपिक्स कर सकते हैं। एलिमिनेशन रिएक्शन, तो एलिमिनेशन में जैसे आपका होपमैन डिग्रेशन हो गया या फिर आपका स्टेजअप रूल हो गया, वो उनको ज़रूर पढ़ के जाना चाहिए। साथ में हमें E one, E two, E one C P E one C B mechanism भी ज़रूर पढ़ना चाहिए, ठीक है, ऐसे इससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनसे जनरली हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इनको ज़रूर करके जाइए, ठीक है, इनको नहीं छोड़िएगा। साथ में आप सरफेस CHEMISTRY से जो लैंगम्यूर आइसोथर्म है, सरफेस CHEMISTRY के अंदर जो लैंगम्यूर आइसोथर्म है उसको आप ज़रूर करके जाइएगा क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन आने के चांस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें पॉलीमर में, तो पॉलीमर की अगर आप क्या करते हैं चैन लेंथ वगैरह कर लेते हैं या फिर एवरेज मोलिकुलर मास, ठीक है, ये कुछ आपके मास निकालने के होते हैं M N, M N W, M Z, तो आप उनको भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो जनरली यही टॉपिक है जिनसे मैक्सिमम टाइम CUCET में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर आप इस स्पेक्ट्रोस्कोपी आपने किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, स्पेक्ट्रोस्कोपी से भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। क्वांटम की अगर हम बात करें तो क्वांटम CHEMISTRY में जनरली इतना हार्ड क्वेश्चन वो नहीं पूछता है, उसमें है बहुत ही ईजी क्वेश्चन पूछा जाता है। जनरली क्वेश्चन पूछता है particle in one D, two D, ठीक है, थ्री डी की वो बात नहीं करता है मैक्सिमम टाइप, उसमें उसकी एनर्जी वगैरह वो पूछ लेता है, या फिर आपको कम्युनिकेटर पूछ लेता है, कम्युनिकेटर क्या होंगे, तो इस, इन चीज़ों को वो आपसे पूछ सकता है, ठीक है। तो आपका जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो मैंने आपको डिस्कस कर दिया है कि पार्ट ए होगा, पार्ट बी होगा, पार्ट ए में ये सब टॉपिक्स रहेंगे और ये इजी टॉपिक्स आपके होते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट इस एग्ज़ाम का ये है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो आप सभी क्वेश्चन को सोल्व आउट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा ना कीजिएगा कि आप नेगेटिव मार्किंग नहीं है ऐसा सोच के आप बहुत सारे क्वेश्चन कर दें और वो गलत हो जाए। मैक्सिमम एक्यूरेसी रखने का आप ट्राई कीजिएगा, ठीक है। इस पार्ट से आप मैक्सिमम क्वेश्चन को करने का ट्राई कीजिएगा। इसमें से तो आपको करने ही होंगे, क्योंकि ये तो आपका सब्जेक्टिव है, इसके लिए तो आप जा ही रहे हैं। आपने नेट की तैयारी की हुई है, आपने एमएससी में CHEMISTRY को पढ़ा है, बीएससी में भी आपने CHEMISTRY को पढ़ा है, तो ये टॉपिक्स आपको जनरली आते होंगे, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से टॉपिक को रिवाइज ज़रूर कर लीजिएगा। कुछ ज़रूरी बातें ये हैं कि आप अपनी सेफ्टी का ध्यान ज़रूर रखिएगा, क्योंकि हेल्थ बहुत ही ज़रूरी है। अपने साथ अपना मास्क ज़रूर लेके जाएं, मास्क को हमेशा पहन के रखें, ठीक है। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, दूरी बनाए रखें, ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम होता रहेगा, हेल्थ बहुत ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। उसके बाद इस बार जो इम्पोर्टेंट बात है कि ये जो आपका एग्ज़ाम है ये कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, दिस इज़ ऑफलाइन। इसका जो मोड है वो क्या आपका ऑफलाइन है, तो ये ऑफलाइन है आपका मोड। तो इस बार क्या हो रहा है, पेपर पे होगा। तो आप एक बॉल पेन ज़रूर लेके जाएं, ब्लैक कलर का बॉल पेन लेके जाएं, साथ में एडमिट कार्ड लेके जाएं। एडमिट कार्ड के साथ अपना आधार कार्ड ज़रूर लेके जाएं या फिर कोई आइडेंटिटी कार्ड ज़रूर लेके जाएं जिसमें आपका फ़ोटो लगा हो, ठीक है। तो आप सभी केयरफुल रहिएगा, एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो अपने स्वास्थ्य का बहुत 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 ध्यान रखिएगा, ठीक है। एग्ज़ाम तो होता ही रहेगा, ठीक है। और पार्ट ए और पार्ट बी में, पार्ट ए से आप ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन यहाँ से अटैम्प्ट करेंगे सही, आपका जो पार्ट बी होगा सब्जेक्टिव, उसमें आपका जो बर्डन होगा वो कम हो जाएगा। और जो जनरल कट ऑफ रहती है वो आपकी 50 से 55 मार्क्स रहती है, इससे ज़्यादा नहीं जाती है, ठीक है। तो आप पैनिक नहीं होइएगा, आराम से रिलैक्स फॉर्म में आप इसको एग्ज़ाम को दीजिएगा, आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। So very very best of luck. आप एग्ज़ाम को अच्छे से कीजिए, उसको क्वालिफाई कीजिए और पीएचडी में एडमिशन लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक शेयर भी वीडियो को ज़रूर कीजिएगा। So thank you, good luck.